हेलो दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले बायजू Byju's Baroda T twenty challenge की मैच है, जो G L A versus C H A के बीच की मैच की तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स देखेंगे, जिसको मैंने अभी हाईलाइट करके दिखा दिया है आपको। उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक यहाँ पे टीम नहीं बनाई तो आपको क्रिएट टीम पर क्लिक करनी है, लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखा दूंगा किस किस को आपको लेना, किसको नहीं लेना है और आखिर में किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया या फिर आप मेरे चैनल पर नए तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और एक बात और कहूँगा दोस्तों कि पिछले कुछ मैचेस जाके देख सकते हैं, मेरे प्रेडिक्शन काफ़ी अच्छे जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। मैं टीम पर क्लिक कर लेते हैं, पहली टीम को एडिट करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे दो कीपर है और दोनों ने अभी तक अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया, लेकिन हम पहले टीम में सिर्फ ए पासी को ले रहे हैं, इसके अलावा किसी और को नहीं ले रहे। बैटिंग की अगर बात करें तो बैटिंग में के पटेल को लिया है मैंने, डी एन पटेल को लिया है, एस जाधव को ले लिया है। तो इस तरह से तीनों बल्लेबाजों ने अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया है, तो आप तीनों के साथ जा सकते हैं, ज़रूर इन तीनों पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं, क्योंकि उनका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है। अभी तक दो तीन ही मैचेस हुए और इन्होंने अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर दिया है। अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो यहाँ पे पी सालुंखे को मैंने ले लिया है, उसके बाद जे भट्ट को लिया है, उसके बाद एस देसाई को लिया है और एम घेवरिया को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। तो इस तरह से जो हमने चार ऑलराउंडर्स लिए हैं, जो चार ऑलराउंडर्स हमने लिए हैं उसमें से एक ने थोड़ा मतलब परफॉर्मेंस थोड़ा डाउन है, लेकिन बाकी तीन ने अच्छा खासा किया है और वो चौथा भी प्लेयर काफ़ी अच्छा है दोस्तों। आप एक टीम में कम से कम इनको ज़रूर लीजिएगा क्योंकि काफ़ी बढ़िया खेलते हैं। पी सालुंखे ने भी अच्छे खासे प्लेयर है, तो ज़रूर आप इनके साथ भी जा सकते हैं, जे भट्ट के साथ जा सकते हैं, उसके बाद आप एस देसाई और एम घेवरिया, इस तरह से चार ऑलराउंडर के साथ जाएंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। आप ग्रैंड लीग जीत सकते जीत सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है। गेंदबाजी की अगर बात करें तो यहाँ पे मैंने एस शाह को लिया है, वी हलाई को लिया है और वाई सिंह को लिया है। तो इस तरह से तीनों भी गेंदबाजों ने अभी तक काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया है दोस्तों। तो ज़रूर आप इन सब के साथ जा सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। पहली टीम हमारी बन चुकी है। इसके बाद हमें कंटिन्यू पर क्लिक करनी है और देखना है कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं।
तो देख सकते हैं दोस्तों, मैंने इस टीम का कैप्टन बनाया एम घेवरिया को और वाइस कैप्टन बनाया डी पटेल को। जी हाँ दोस्तों, दोनों ने अभी तक काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया है और इस, इन दोनों टीमों में सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस इनका ही रहा है, तो ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। टीम प्रीव्यू करा देता हूँ, जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे पास कीपिंग में एक ही कीपर है ए पासी। उसके बाद मेरे पास तीन बल्लेबाज है डी एन पटेल, के पटेल और एस जाधव। ऑलराउंडर्स की बात करें तो पी सालुंखे को लिया है, जे भट्ट को लिया है, एस देसाई को लिया है और एम घेवरिया को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। इस बार मेरे पास चार ऑलराउंडर है, आगे हम कुछ ना कुछ जरूर चेंज करेंगे। वी हलाई को मैंने इस टीम में शामिल कर, कर लिया है। उसके बाद वाई सिंह को लिया है और एस शाह को लिया है गेंदबाजी में। तो तीनों की तीनों गेंदबाज भी मैंने जैसे कि आपको पहले ही बताया काफ़ी बढ़िया है और अच्छी खासी विकेटें ले रहे हैं, तो इसीलिए मैंने इन सभी को इस टीम में चूज़ किया है। काफ़ी बढ़िया टीम बन चुके हैं दोस्तों। ऑफकोर्स मैं आपको सजेस्ट करूंगा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा बेटर रहेगी, तो ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा यूज़ कीजिएगा, लेकिन स्मॉल लीग के लिए यूज़ ज़रूर कर सकते हैं। आपकी मर्ज़ी, आपको कौन सी लीग ज्वाइन करनी है आप पर है दोस्तों। कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर बात करें तो यहाँ पे मैंने कैप्टन एम घेवरिया को बनाया और vice captain D N Patel को बनाया दिया। जी हाँ दोस्तों, दोनों के दोनों काफ़ी अच्छे फॉर्म में और अगर इनके फॉर्म का फ़ायदा उठाना तो आपको इनको कैप्टन ज़रूर बनाना होगा, वाइस कैप्टन ज़रूर बनाना होगा। कैप्टन की बात करें तो एम घेवरिया काफ़ी बढ़िया फॉर्म में है और अच्छे खासे बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकते हैं। ऑलराउंडर होने की वजह से हमें डबल पॉइंट दे सकते हैं, तो इसीलिए मैंने इनको कैप्टन बनाया। और डी एन पाटिल काफ़ी अच्छी बैटिंग कर रहे हैं और अच्छे खासे फॉर्म में लग रहे हैं, स्ट्राइक रेट भी अच्छा रहता है उनका, तो आप ज़रूर इनको वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं और किसी और टीम में आप इनको कैप्टन भी बना सकते हैं, क्योंकि ये भी काफ़ी अच्छे प्रो प्लेयर है दोस्तों, तो ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। कुल मिला के हमारी काफ़ी अच्छी टीम बन चुकी है। पहली टीम हमारी फिर से कह देता हूँ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, रहेगा। इस टीम को क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। दूसरी टीम में मैंने कीपिंग में चेंज कर लिया, ए राय को इस टीम में शामिल कर लिया, इसके अलावा किसी और को नहीं लिया है। अगर बैटिंग पर चलते तो इस बार मेरे पास चार बैट्समैन है। के पटेल को लिया है, डी एन पटेल को वापस लिया है, एस जाधव को लिया है और आर तांडेल को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। तो ये चारों भी बैट्समैन काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, इन चारों के साथ ज़रूर आप जा सकते हैं, इन चारों पर आप भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं, क्योंकि इन्होंने भी सबने अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया, तो ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। अगर गेंद अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो यहाँ पे मेरे इस बार तीन ही ऑलराउंडर ले पाऊँगा, क्योंकि मैंने ऑलरेडी चार बैट्समैन ले लिए, जिसमें जे भट्ट है, जिसमें आ, मैंने चार बैट्समैन लिए, जिसकी वजह से मेरे पास आ, तीन ही ऑलराउंडर रहेंगे। जे भट्ट को मैंने ले लिया है, उसके अलावा एम घेवरिया को लिया है और एच प्रजापति को इस टीम में लिया है। पिछले टीम में हम नहीं ले पाए थे। इनका परफॉर्मेंस थोड़ा कम है लेकिन अच्छा है दोस्तों, क्योंकि अच्छा परफॉर्मेंस किया है उन्होंने, इतना अच्छा नहीं है लेकिन फिर भी एक टीम में कम से कम हम इनको लेना इनको लेना ही होगा, ताकि ये अगर अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो हमें काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, हम ग्रैंड लीग जीत सकते हैं। और किस तरह से वो मैं आपके आगे ज़रूर बताऊंगा। दोस्तों गेंदबाजी की बात करें तो गेंदबाजी में मैंने फिर से एस शाह को लिया है, देख सकते हैं। पी घोड़ाबादार घोड़दरा को इस टीम में शामिल कर लिया है, पिछले टीम में ये भी नहीं थे, वाई सिंह को वापस लिया है दोस्तों। तो इस तरह से हमारी ये टीम फिर से अच्छी खासी बन चुकी है और डेंजर अच्छी खासी और ख़तरनाक टीम बनी है। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते और देख लेते कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते। तो इस टीम का कैप्टन मैंने डी एन पटेल को, जी हाँ दोस्तों, पिछले टीम में जिनको वाइस कैप्टन बनाया था उनको मैंने ऑलरेडी आपको बोल दिया था कि इनको कहीं ना कहीं कैप्टन ज़रूर बनाइए, तो मैंने यहाँ पे उनको भी कैप्टन बना लिया है। काफ़ी बढ़िया प्लेयर है और अच्छे खासे फॉर्म में, तो ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। अगर, अगर वाइस कैप्टन की बात करें तो मैंने वाई सिंह को यहाँ पे वाइस कैप्टन बनाया, काफ़ी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं और अच्छे खासे प्लेयर है, और अगर इनके फॉर्म का फ़ायदा उठाना है तो इनको कुछ ना कुछ ज़रूर बना होगा। कैप्टन और वाइस कैप्टन में से कुछ कुछ ना कुछ ज़रूर बनाइएगा। टीम प्रीव्यू करा देता हूँ, जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे पास ए राय है कीपिंग में, उसके बाद मेरे पिछले टीम में आ, चार ऑलराउंडर्स थे, लेकिन इस टीम में चार बल्लेबाजों को मैंने लिया। डी एन पटेल को लिया है, के पटेल को लिया है, एस जाधव को लिया है और आर तांडेल को लिया है। चारों के चारों अच्छे खासे बैटिंग कर सकते हैं, चारों ने अभी तक अच्छा परफॉर्मेंस किया है, तो ज़रूर आप इन चारों के साथ जा सकते हैं, चारों पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो जे भट्ट को लिया है, एच प्रजापति को लिया है, एम घेवरिया का लिया है। ये तीनों भी अच्छे खासे प्लेयर है दोस्तों, ज़रूर आप इन तीनों के साथ जा सकते हैं और भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। हमने यहाँ पे एक प्लेयर चेंज कर लिया, उनका परफॉर्मेंस थोड़ा डाउन ज़रूर है, लेकिन दोस्तों उनको कम से कम एक टीम में ज़रूर लीजिएगा, क्योंकि वो एक सरप्राइज पैकेज रहेगा। अगर वो अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो उनको सिर्फ और सिर्फ चार परसेंट लोगों ने लिया है, जिसमें से हम रहेंगे, और ये अगर अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो हमें ज़्यादा फ़ायदा होने वाला, हम हमें ज़्यादा पॉइंट ये देंगे, जिसकी वजह से हम ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। तो इसीलिए मैंने उनको वहाँ पे शामिल कर लिया है। गेंदबाजी की अगर बात करें तो गेंदबाजी में पी गो घोड़ा दरा घोड़दरा को मैंने लिया है, वाई सिंह को लिया है और एस शाह को लिया। तो इस तरह से ये भी टीम काफ़ी अच्छी बन चुकी है दोस्तों। फिर से कहूँगा डी एन पटेल को कैप्टन बनाया, वही मैंने यहाँ पे वाइस कैप्टन बनाया वाई सिंह को। काफ़ी बढ़िया दोनों के दोनों और अच्छी खासी डी एन पटेल बैटिंग तो कर ही रहे, साथ ही साथ स्ट्राइक रेट भी काफ़ी बढ़िया रहता है इनका, तो ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं। एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो वाई सिंह को वाइस कैप्टन बना, ये भी काफ़ी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं और विकेटें इनको भी अच्छी खासी मिल रही है, तो, तो ज़रूर आप इन दोनों पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग तो ज़रूर कर सकते हैं। इस टीम को भी मैं ज़रूर कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन फिर से कहूँगा ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ऐसा कर सकते हैं कि एक ग्रैंड लीग भी लगा दीजिए, एक स्मॉल लीग भी लगा दीजिए, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो। इसीलिए मैंने यहाँ पे अच्छी खासी ये टीम बनी है, तो, तो ज़रूर आप भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। अब चलते हैं, इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम में आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तीसरी और आखिरी टीम में मैंने शुरुआत में ही एक सरप्राइजिंग चेंज कर लिया है, ए राय और ए पासी दोनों कीपर को इस टीम में शामिल कर लिया है, ताकि अगर कोई भी अच्छा परफॉर्म करे तो हमें फ़ायदा ज़रूर हो। बैटिंग की अगर बात करें तो मैंने बैटिंग में के पटेल को लिया है, डी एन पटेल को वापस लिया है, इनको नहीं छोड़ सकते। और इस टीम में मैंने वाई गुंचाला को इस टीम में शामिल कर लिया है, इनका भी परफॉर्मेंस ठीक ठाक रहा है और एक आध टीम में तो हम ज़रूर इनको ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी कम लोगों ने इन पर भी भरोसा किया। चलते हैं ऑलराउंडर्स पर, तो जैसे कि मैंने तीन दो कीपर ले लिए, तो यहाँ पे मेरे पास तीन ही ऑलराउंडर रहने वाले, जे भट्ट को लिया है, एस देसाई को इस टीम में शामिल कर लिया है और एम घेवरिया को भी ले लिया। तो इस तरह से तीनों प्लेयर हमारे जो ऑलराउंडर से काफ़ी बढ़िया है और अच्छी खासी बैटिंग और बॉलिंग कर सकते हैं, तो ज़रूर आपको डबल पॉइंट दे सकते हैं, तो इसीलिए मैंने इस तरह से किया है दोस्तों। अगर गेंदबाजी की बात करें तो गेंदबाजी में मेरे पास यहाँ पर पहली बार मैंने यहाँ पे लिया है जे चंद को। जी हाँ दोस्तों, अभी तक एक भी टीम ने जे चाँद को लिया है, अभी तक एक भी टीम में हम इनको नहीं ले पाए थे, तो ज़रूर आप इनके साथ भी जा सकते हैं, इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। अगर बात करते हैं अगले जो गेंदबाज है उनकी, माफ कीजिएगा जे चंद, और अगर बात करते हैं वाई सिंह को तो रखा ही है दोस्तों, और आर दीवान को भी मैंने इस टीम में पहली बार शामिल किया है। तो यहाँ पे मैंने दो चेंजेस कर लिए गेंदबाजी में ताकि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सके। तो दोस्तों अगर आप चाहें तो चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन मैं फ़िलहाल इसी तरह से जाऊंगा। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं, देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे किया है। तो मैंने यहाँ पे जो कीपर है पी ए पासी, इनको कैप्टन बनाया दोस्तों। अच्छा खासा परफॉर्मेंस रहा है, तो ज़रूर आप इनको भी कैप्टन या वाइस कैप्टन ज़रूर बना सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। मैंने इनको कैप्टन बनाया। वही अगर वाइस कैप्टन की बात करें तो जे भट्ट को अभी तक कहीं भी कुछ भी नहीं बनाया था हमने, तो इनको भी मैं वाइस कैप्टन ज़रूर बनाऊँगा, क्योंकि ये भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं, एज अ वाइस कैप्टन इनको ज़रूर बना सकते हैं। कुछ और ऑप्शन भी है दोस्तों आपके पास, एस देसाई भी कैप्टन बना सकते हैं आप, या फिर के पटेल को भी आप वाइस कैप्टन बना सकते हैं।
कैप्टन या वाइस कैप्टन दोनों बना सकते हैं। तो दोस्तों काफ़ी अच्छा अच्छा ऑप्शन यहाँ पे आप ज़रूर कर सकते हैं। इस कंटे टीम प्रीव्यू करा देता हूँ, जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मेरे पास आ, दो कीपर है, ए राय को मैंने लिया, ए पासी को लिया। अगर बात करते बल्लेबाजी की, तो बल्लेबाजी में मेरे पास डी एन पटेल है, वाई गौचाला को मैंने शामिल कर लिया है, के पटेल को ले लिया है। तीनों की तीनों बेस्ट बैट्समैन है दोस्तों, ज़रूर आप इन तीनों पर भी भरोसा कर सकते हैं, तीनों के साथ ज़रूर जा सकते हैं, तीनों पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। इसके अलावा अगर बात करते हैं ऑलराउंडर्स की, तो ऑलराउंडर्स मेरे पास तीन है, क्योंकि मैंने ऑलरेडी दो कीपर शामिल कर लिए। और उसके बाद ऑलराउंडर की बात करें तो जे भट्ट को, एस देसाई को और एम घेवरिया को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। गेंदबाजी में भी मेरे पास तीन ऑप्शन है दोस्तों, जे चाँद को लिया है, उसके बाद वाई सिंह को लिया है और आर दियोन को लिया है। यहाँ पे ज़रूर दो चेंजेस है दोस्तों, अगर आप एक चेंज करना चाहते हैं तो ज़रूर कर सकते हैं यहाँ पे, तो, लेकिन फिर भी मैं इन्हीं के साथ जाऊँगा। मुझे लगता है कि ये काफ़ी अच्छे गेंदबाज है दोस्तों, ज़रूर आपको अच्छे खासे पॉइंट दे के लेके दे सकते हैं, तो ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। और ये भी टीम काफ़ी अच्छी बन चुकी है दोस्तों। कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर बात करें तो मैंने यहाँ पे दोनों की दोनों बेस्ट कैप्टन और वाइस कैप्टन चूज़ किए, क्योंकि देख सकते हैं दोस्तों ए पासी को मैंने कैप्टन बनाया जो कि काफ़ी बढ़िया है और अच्छी खासी बैटिंग तो कर ही लेते हैं, साथ ही साथ हमें ये कैप्टन कीपर के एक्स्ट्रा बोनस पॉइंट दे सकते हैं, जैसे कैचिंग के, स्टंपिंग के, रनआउट के, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे इनको कैप्टन बनाया। और वाइस कैप्टन की बात करें तो ये तो ऑलराउंडर है दोस्तों जे बट you know ये तो हमें ऑफकोर्स डबल पॉइंट देंगे बैटिंग और बॉलिंग दोनों में, तो ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन आप ज़रूर इनको चूज़ कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी अच्छे प्लेयर है दोनों के दोनों, तो ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं, इस दाव लगा सकते हैं। फिर से कहूँगा दोस्तों, इस टीम को ज़रूर ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये फिफ्टी फिफ्टी कर सकते हैं, यानी दोनों के लिए आप अपनी मर्ज़ी से यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के लिए। लेकिन पिछली दोनों टीमों को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि मल्टीपल टीम आप जब तक ग्रैंड लीग में नहीं लगाते तब तक आपका जीतना थोड़ा मुश्किल है दोस्तों, क्योंकि इक्का दुक्का टीम पर वो ही जीत सकता है जो बहुत ही ज़्यादा लकी हो। लेकिन अगर आप ऐसा करेंगे तो थोड़ा मुश्किल है जीतना, तो इसीलिए कहता हूँ ग्रैंड लीग के लिए मल्टीपल टीम लगाइएगा, ज़्यादा फ़ायदा होगा। चलिए दोस्तों, इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों कि इन तीनों टीमों में अगर आपको कुछ भी चेंजेस करने हैं या फिर आप कैप्टन और वाइस कैप्टन भी चेंज करना चाहते हैं तो ज़रूर कर सकते हैं, क्योंकि फिर भी अगर मुझे लगता है कि थोड़ा रिस्की रहेगा, क्योंकि अच्छी खासी टीमें बनी है, तो ज़रूर आप इस तरह से कर सकते हैं, दाव इसी तरह से टीमें लगा सकते हैं, भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, I hope आपको ये तीनों टीमें काफ़ी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए इस वीडियो को भी। और अगर आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लीजिए। आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you.